तो आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं अपने Windows 11 के इंदर अपने drivers को update तो simply कुछ नहीं करते हैं आपको यहाँ पर जाने है अपने start पे इसके लिए आपको दूस चीज के जरवत पड़ेगी पहले तो अपना internet होता ही है दूसरी चीज है आपको यहाँ पर अपने settings में जाना पड़ेगा तो सबसे पहले अपने startup पे क्लिक कर लेते हैं याद रखने हैं आपको यहाँ पर right click करना है and right click करने के बाद आपको जाना पड़ेगा अपने device manager पे तो इस पर आपको जाना है ध्यान रखिएगा इस पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जैसी के देख पार है यहाँ पर बहुत कुछ चीज़े देख जाती है या फिर आप चाहे तो यहाँ पर control panel से भी जा सकते हैं या फिर आप device manager भी search कर सकते हैं तो यहाँ पर हमने device लिखते हैं तो यहाँ पर जैसी के हम देख पार है device manager देख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो स्थीन चीज़ ही आपकी यहाँ पर open होगा तो suppose आपके यह दो चीदी के काम नहीं कर रहे हैं तो आप चाहे तो control panel से भी खोल सकते हैं तो control panel हम search कर लेते हैं और control panel search करने के बाद आपको यहाँ पर view by category को change करके view by large icon कर लेना है उसके पर आपको यहाँ पर device manager देख जा रहा होगा तो इस पर आपको click कर लेना है तो उस पर click करने के बाद आपका वापस सेम यह चीज़ ही खुलेगा तो सब होने के बाद आपको suppose कोई भी यहाँ पर आपको ड्राइवर अपडेट करना है तो उस पर आप चले जाएंगे हमको इसका ड्राइवर चेंज करना या फिर किसी कह भी एक कर ब्राइवर चेंज करने डिवाइस का सौफ़्वैल का sound का या फिर वे का तो उसका ड्राइवर चेंज कर सकते हैं तो यहाँ जैसे कि standard open HCD वाला है तो इस वाले करना है तो कुछनी करना है start zweiten करने के बाद update driver जैसे कि आप देख पारें इस वाले option पर आपको क्लिक कर लेना है तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं और यहां पर search automatically for drivers तो यहां पर पूछा जारा है कि कैसे करना है अपने drivers को और एक option है search automatically for drivers तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका automatically internet के तुरू हो जाएगा आपका driver search बट जो भी आपको requirement होते है वो कि यहां पर जैसे आपको इंटरनेट जरुद पड़ेगी तो यहां पर अपनी जो कि यहां बाकि दूसरे option में भी जा सकते हैं search for updated drivers on windows update तो यहां पर यह लिखा रहा था बाकि दूसरे आल पर अगर हम चाहिए कर सकते हैं उस में भी जा के यहां फिर आप इसको simply close कर सकते हैं because यहां पर अपनी जो driver best driver थी वह already installed दिखा रही है तो suppose आपका यह वाला तरीका work नहीं करता है तो अगर आप दूसरे तरीके से करना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है आप इसको अपडेट बाइ यहां से आप driver को choose कर सकते हैं and okay press कर सकते हैं तो यहां से करके भी आप यहां से अपना install कर सकते हैं और let me pick a list of available drivers on my computer तो यह भी आप कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे drivers हो सकते हैं आपके यहां पर category करते हो सेम सेम ड्राइवर के लिए मतलब सेम चीज के लिए तो वहां पर आप चूम भी कर सकते हैं इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहां परर इसकी एक ही दिखा रहा यह तो यहां पर एक ही है फिल अगर बहुत सारी options दिखा जाता है तो आपको उसको चूस करने का options मिल जाता है install कर लेना है देन आपका windows successfully यहां पर drivers को install कर चुका है दिखा रहा है तो simply close कर लेना आपका यहां पर driver update हो जाता है suppose जीते भी मैंने अभी method बता है वो Heel of इन टार यहां पर यहां पर जाना है जाने के बाद आपको properties पे तो यहां पर तो यहां पर आप अपको drivers पर जाना है यहां पर जाने भाद यहां पर जैसा धार ढ्याइं दिखा़ देरा है तो यहां- Eisen Deaf chosen डिटेल्स यहां पर दी गई है और इवेंट्स दे गई कि आपका लास्ट अप्टेट कब हुआ था तो कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने विंडूस 11 के अंदर अपने ड्राइवर्स को अपडेट